नमस्कार, मैं हूं प्रवीण और आप देख रहे हैं अपना सबसे विश्वसनीय चैनल India Time 24 News. आपको याद होगा 25 तारीख को, 25 दिसंबर को साउथ वेस्ट delhi के सागरपुर क्षेत्र में एक मॉब लिंचिंग का मामला सामने आया था। मॉब लिंचिंग यानी एक शख्स को भीड़ ने पीट पीट कर मौत के घाट उतार दिया था। इसकी खबर India Time 24 News ने आपको सबसे पहले दिखाई थी। खबर के मुताबिक एक saurabhupadhyaya नाम के शख्स की 13 लड़कों ने पीट पीट कर हत्या कर दी थी। ये पूरी वारदात क्या थी, कौन-कौन saurabhupadhyaya की हत्या में शामिल थे और कितने आरोपियों को अभी तक police ने गिरफ्तार किया है, ये सब कुछ जानने के लिए आज आपको ये पूरी रिपोर्ट जरूर देखनी चाहिए। ये FIR की कॉपी मेरे साथ है और इस FIR में क्या कुछ लिखा हुआ है, क्या कुछ आरोप लगे हैं, कौन-कौन लोग saurabhupadhyaya की हत्या में शामिल थे, ये सब कुछ आज मैं आपको बताने वाला हूं। तो आपको बहुत ही ध्यान से ये पूरी रिपोर्ट आज जरूर देखनी चाहिए। उन आरोपियों का पूरा कच्चा चिट्ठा आज इस FIR में दर्ज है, ये मैं आज आपको बताने वाला हूं। जिन्होंने एक निहत्थे व्यक्ति को पीट पीट कर मौत के घाट उतार दिया, उन बेरहमियों के खिलाफ FIR दर्ज की गई है। क्या कुछ इसमें लिखा है, आज आप ये पूरी रिपोर्ट देखिए। सबसे पहले आपको बता दूं कि आरोपियों के खिलाफ धारा 302 और 34 के तहत मुकदमा दर्ज किया गया है। 302 यानी हत्या और आईपीसी की 34 धारा तब लगाई जाती है जब दो या दो से अधिक व्यक्ति सामान्य मकसद के साथ किसी अपराध को करने की साजिश रखते हैं। मृतक saurabhupadhyaya के भाई gauravupadhyay की शिकायत पर जनकपुरी थाने में FIR दर्ज की गई है, जिसमें गौरव का बयान है कि मेरे भाई सौरभ ने 23 दिसंबर 2023 को ही मुझे इसकी जानकारी दी थी कि पंकज शर्मा उर्फ बिल्ला, पंकज यादव उर्फ केडी, रोहित उर्फ गट्टू, आयान उर्फ बाबा, आशु उर्फ छोटू और बिट्टू उर्फ लंबू ने हमारे प्लांट पर पत्थरबाजी की थी। ये जानकारी saurabhupadhyaya ने अपने भाई गौरव को दी थी। ये सभी लड़के सागरपुर के ही रहने वाले हैं और इन्होंने उस दिन सौरभ को जान से मारने की धमकी भी दी थी। इसके बाद रात को सौरभ कहीं चला जाता है, उसका फोन बंद आने लगता है। परिवार लगातार फोन ट्राई करते हैं लेकिन फोन बंद आता है उसका। सौरभ की तलाश शुरू की जाती है। इसके बाद गौरव के एक दोस्त चिद्दी ने बताया कि 25 तारीख की रात saurabhupadhyaya के साथ काली माता मंदिर, जो कि सागरपुर में स्थित है, वहां पर saurabhupadhyaya के साथ मारपीट हुई है। इसके बाद सौरभ को पंकज शर्मा के मकान पर ले जाया जाता है। वहां पंकज शर्मा ने अपने बाकी दोस्तों को भी बुला लिया और इसके बाद पंकज शर्मा और उसके दोस्त saurabhupadhyaya को बेरहमी से पीटते हैं। लात, घूसे और डंडों से सौरभ को पीटा जाता है। और हमने आपको एक खबर पहले भी दिखाई थी, जिसमें हमने आपको बताया था कि सौरभ पर चाकू से हमला हुआ है, लेकिन इस FIR में चाकू शब्द का इस्तेमाल नहीं है, चाकू का कहीं जिक्र नहीं हुआ है। ये जानकारी हमें सौरभ के परिवार ने दी थी, उनके, उनके आरोपों के आधार पर हमने ये खबर आपको दिखाई थी पहले, लेकिन अब हम अपने शब्द वापस लेते हैं क्योंकि FIR में कहीं भी चाकू शब्द का इस्तेमाल नहीं हुआ है। लेकिन इस FIR में ये ज़रूर लिखा है कि किन लोगों ने ये पूरी साजिश रखी और saurabhupadhyaya को मौत के घाट उतार दिया। काली माता मंदिर से आरोपी saurabhupadhyaya को सागरपुर स्थित पंकज के घर लेकर जाते हैं और वहां पंकज से मारपीट होती है और जब उन्हें लगता है कि इसकी हालत अधमरी हो चुकी है, इसके बाद अधमरी हालत में आरोपी उसे दीनदयाल उपाध्याय हॉस्पिटल लेकर जाते हैं और वहां से फरार हो जाते हैं। डॉक्टर्स के मुताबिक अस्पताल लाने से पहले ही saurabhupadhyaya की मौत हो जाती है। एक राहगीर ने इस पूरी घटना की जानकारी police को दी थी। पूरा मामला police तक पहुंचा, जिसके बाद काली माता मंदिर से police की जांच शुरू होती है। gauravupadhyaya काली माता मंदिर के पास खून से सनी अपने भाई की चप्पल की पहचान करते हैं और उसके बाद पूरा मामला सामने आता है। इसके बाद मोबाइल crime टीम और एफएसएल यानी फोरेंसिक साइंस लेबोरेटरी की टीम सागरपुर में स्थित पंकज शर्मा के घर पहुंचती है, जहां saurabhupadhyaya को घसीटने से बने खून के निशान दिखाई देते हैं। इसके साथ ही बियर की कैन और प्लास्टिक की टंकी में बेसबॉल का टूटा हुआ डंडा नजर आता है। और तमाम जो ये सबूत police को मिलते हैं, फोरेंसिक टीम को मिलते हैं, ये सारे सबूत चीख चीख कर एक मॉब लिंचिंग की दास्तां बयां करते हैं। आठ आरोपियों को अभी तक police ने गिरफ्तार कर लिया है। आरोपियों में से एक नाबालिग भी है। police बाकी आरोपियों की तलाश में जुटी है। जाते जाते हम आपसे एक सवाल जरूर करना चाहते हैं, आखिरकार देश की राजधानी delhi में इतने अपराध बढ़ क्यों रहे हैं? क्या आपको लगता है कि क्या इसकी मुख्य वजह नशीले पदार्थ हैं कि हर कोई, हर जो हमारे युवा हैं, स्कूल के बच्चे हैं, नशे में धुत हैं और नशे की हालत में उनकी सोचने समझने की शक्ति खत्म हो जाती है? क्या ये इसकी मुख्य वजह है या फिर police की पेट्रोलिंग में कमी है, या फिर आपको लगता है कि हमारा कानून इतना लचीला है कि आरोपियों को इसका कोई डर ही नहीं है? तो आपको इसका जवाब इस रिपोर्ट के कमेंट में देना है। और सबसे बड़ा सवाल ये है, क्योंकि जब ये खबर हमने, आ, अपलोड की थी या फिर सोशल मीडिया पर जब ये वायरल हो रही थी तो लोग ये भी कमेंट कर रहे थे कि अगर ये यहाँ delhi में योगी आदित्यनाथ की सरकार होती तो शायद ऐसी मॉब लिंचिंग की वारदात सामने ही नहीं आती। तो क्या आपको लगता है कि अगर delhi में योगी जैसी सरकार होती या योगी खुद मुख्यमंत्री होते तो क्या आपको लगता है कि इस तरह की घिनौनी वारदात सामने आती? इसका भी जवाब आपको आज इस रिपोर्ट के कमेंट में देना है। खबर में फिलहाल इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए India Time 24 News.
खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।